क्वाटर फाइनल का मुकाबला खिला जाएगा लग्की 11 वर्सिस गाजी 11 लग्की 11 के कप्तान लग्की गाजी 11 के फारान टॉस कराएंगे पठान तरोगे लग्की बॉलिंग करेंगे लग्की 11 के कप्तान टॉस जीत के बारा ओवर का मैच है और क्वार्टर फाइनल का मुकाबला गाज 11 वर्सेस लगी 11 अमपायर का इशारा वाइट वॉल फरहान काफी अच्छी गिनबाजी कर रहे हैं और कप्तान रियाज उपनिंग पे बड़ी शॉट खेलना चाहते थे मगर डॉट हुए बढ़िया शॉट रियाजी खेल दिया है उठाके सीवु है बॉल के बीचे मना किया एकी रन इस्ट्राइप पर फरहान बढ़िया शॉट रन अब लेते हैं फरहान कप्तान रियाज के लिए बढ़िया बॉल परहान की डॉट वे रियाज एक वर दो रन दूसरा वर लेकर आया भे बढ़िया बॉल डॉट वे बढ़िया शॉट फरहान की तो रहा भे वहाँ पर बढ़िया शॉट इसलर कवे रियाज स्ट्राइक पें कप्तान रियाज बढ़िया खेltें इस निकालने गों जानते बॉल से खेलना होगा और वाई सो कतान फरहान श्ट्राइक पें अब है बॉल करेंगे बढ़िया बॉल नौट आउट रन अब लेता है एक बार फिर फरहान के लिए बढ़िया शॉट है फरहान के बल्ले से निकलता हुआ बेहतरीन छक्का बाउंडरी के बाहर कैच हुए छे रन मिलेगा चबर्दस चॉट फरहान की दो ओवर 14 रन तीसरा बल्ले करा है लकी 11 की दरफ से फरहान ले चक्का डिसीजन में चेंज होता हुआ चार रन रन अब लेते हुए एक बार फिर फरहान बढ़िया केलना है कप्तान रियाज अच्छी बॉल फरहान की जो टीम ये मैज जीतेगी सेमी फाइनल में पहुँच जाएगी क्वाटर फाइनल चलता हुआ बढ़िया शॉट है र रन अब लेते हुए एक बार फिर फरहान खेल दियाल के हाथों से रियाज ने अच्छी रनिंग मना किया रियाज ने वाइट बॉल स्कोर में एक रन का इजाफा होता हुआ बढ़िया बॉल खेल दिया है ठ्रोगा एक रन हो जाएगा तीन ओवर उन्तिस रन चौथा होगा लेकर रहा है अमिद भाई बॉल करेंगे अमिद भाई सामना करेंगे फरहान बढ़िया बॉल मगर एक रन लेने से नहीं रोप पाएंगे इस्ट्राइक पर कप्तान रियाज पॉल करेंगे अमिद भाई बढ़िया बॉल अमपैर का इशारा नो बॉल और वहाँ पे पैर की नो फ्रे हेट मौका है फरहान के पास और यहाँ पे नोट आउट दिया अमपैर ने फ्री हेट है यहाँ पे मौका है अज़ा हो चुकी है बढ़िया बॉल डॉट हुए काफ़ी अच्छी गिनबाजी कर रहा हमिद भाई बढ़ी शॉट लगाना चाहते थे फरहान डॉट हुए रन अप लेते हैं एक बार फिर अमिद भाई फिर से नो बॉल है और दोनो बार नो बॉल पे आउट किया है मगर एक और नो बॉल फ्री हीट फ्री हीट है बल्ले भाज के पास मौका है बड़ी शॉट लगाने का बढ़िया बॉल रन अप लेते हुए एक बार फिर अमिद भाईरी आज के लिए चार ओवर चौटिस रन पाच्वाँ बल लेकर आए यासिर भाई बढ़िया शॉट फरहान की हिल लिया है एक रन के लिए रन अप लेते हुए एक बार फिर यासिर बढ़िया बॉल डिप करती हुए लहरती हुए बॉल समन ने पाई रियाज कप्तान रन अप लेते हुए एक बार फिर यासिर रियाज के लिए बढ़िया शक्का रियाज का क्या जबर्दस शक्का है बल्ले के connect होने के साथ क्या गजब की आवाज आई है कितना अच्छा connection था ये दरसाता है कप्तान रियाज आज कप्तान ही पारी खेलते हुए रन अप लेते हुए एक बार फिर रियाज के लिए यासिर बड़ा विकेट बहुत ही बड़ी सफलता बाहर की बॉलती ओविश्टम पे खेलना चाहते दरिया राका का बढ़िया कैज जाना होगा कप्तान रियाज को काफी बड़ा विकेट निकाला यासिर ने बारा बंकी के नामी गेंद बाज यासिर आज सिएडी नॉक आउट टूनामेंट में अपनी छाप छोड़ते हुए नहे बल्ले बाजा है सुधानशू बढ़िया शॉट है खेल दिया है उठाके और देखना है वहाँ पे चार रन अच्छी शॉट सुधानशू ने चवए के साथ खाता खोला रन अप लेते हो एक बार फिर यासिर भाई सुधानशू के लिए स्लूर बॉल और खुबसुरत तरीके से खेल दिया फिर्डर सीबू है वहाँ पे एक रन पांच ओवर छियाले सन एक विकट के नुकसान पर गाजी 11 छठा ओवर लेकर आए अमिद भाई रन अप लेते हुए एक बार फिर अमिद भाई खेल दिया है अलके हाथों से रन अप लेते हुए एक बार फिर अमिद भाई फरहान के लिए बढ़िया शॉर्ट है आगे निकल के खेला है और अच्छा प्रियास लकी का मगर छे रन नहीं बचा पाएंगे सांदार छक्का वाइस कप्तान फरहान काफी जबरदस खेल रहा है आज क्वाटर फाइनल मुकाबले में बहुत यच्छी सुरुवाद दिये गाज 11 को नो बॉल और एक रन रन अप लेते हो एक बार फिर अमिद भाई बढ़िया शॉट है सीधे हाथों में अच्छा कहजब है का मगर फ्री हीट थी रन अप लेते हो एक बार फिर अमिद भाई फरहान के लिए बढ़िया शॉट है सामने लखी है अच्छे फिल्डर नहीं एक ही रन मिलेगा खेल दिया है और वहाँ पे कैश पकड़ा राकाने बहत्रीन तरीके से और विकेट जाना होगा वाइस कप्तान फरहान को बहुत अच्छी पारी खेली यहाँ पे कप्तानी पारी शे ओवर 57 रन दो विकेट के नुकसान पर गाजी लेवेल सात्वाब लेकर आए यासिर खेल दिया है बहत्रीन तरीके से चार रन अमपायर ने दिया वहाँ पे बढ़िया बॉल और खुबसुरत तरीके से खेला है सुधान सुन एक रन के लिए रन अप लेते हुए यासिर भाई छोटू के लिए काफिश च्वल्ले बाज़ छोटू पहली बॉल पे खेल दिया है खुबसुरत तरीके से चार रन के लिए कजब का चौका रन अप लेते हुए एक बार फिर छोटू बढ़िया बॉल डॉट वे काफी रोमान चक होता हुआ ये मुकाबला बहुत ही बड़ा मुकाबला है ये बढ़िया शौट खेल दिया है फिल्डर सारीफ है वहाँ पे एक रन के लिए रन अप लेते हुए एक बार फिर यासिर भाई सुदानसू के लिए बढ़िया खेलना सुदानसू क्या खुब्सूरत तरीके से बैटिंग कर रहे हैं साथ ओवर 68 रन दो विकट के नुकसान पर गाजी 11 बहुत ही अच्छा केलने है गाजी 11 के बल्ले बाद आठो आवल लेकर आएं सीबू बढ़िया शौट है और वहाँ पे सत्यम है अच्छी फील्ड एकी रन मिलेगा इस ट्राइक पर छोटू बॉल करेंगे सीबू बढ़िया बॉल डॉट वे छोटू अच्छी बॉल सीबू की अच्छी बॉल सीबू की रन अब लेते हुए एक बार फिर सीबू छोटू के लिए बढ़िया बॉल एक और रन आउट का मौका है बगर पहुच जाएंगे बढ़िया बॉल बढ़िया शोट लगाना चाहरें लगातार छोटू बढ़िया शोट है काफी हाई गई है सारिफ है बॉल के नीचे छे रन गजब का छक्का छोटू का आठ ओवर इक्यासी रन दो विकेट के नुक्सान पर गाजी 11 नवा ओवर लेकर रहा है यासिर बढ़िया बॉल खेल दिया है मिस फील्ड चार रन काफी अच्छा खेल है सुदान सूब बढ़िया बॉल खेल दिया है फरहान है वहाँ पे अच्छी फिल्ड लेंग एक ही रन मिलेगा रन अप लेते हुए यासिर एक बार फिर छोटू के लिए बोल्ड कर दिया है यहाँ पे बैट का किनारा लगके बॉल इस टम पे लगी बढ़ा विकेट नाखुस होते हुए छोटू बहुत ही बढ़ा विकेट काफी जवर्दस गेंद बाजी कर रहे है यासिर इस विकेट का इंपोर्टेंट बता रहा है बहुत ही बड़ा विकेट निकाला है यासिर ने इमरान आये है छोटू की जगे लेने बॉल करेंगे यासिर भाई बढ़िया तरीके से खेला है खुबसूरत तरीके से पहली बॉल को एक रन असानी से हो जाएगा इस ट्राइक पे सुधान सू बॉल करेंगे यासिर बढ़िया तरीके से खेल दिया है मगर बॉल हवा में मौका बना है अब है है बॉल के नीचे कैट ड्रॉप करेंगे तो कहां मैं जीतेंगे आप इतना आसान कैच और वहाँ पे ड्रॉप होता है काफी नाखुस होते हुए यासिर गिनबाज स्ट्राइक पे सुधान सू अंपायर का इशारा वाइड बॉल रन अप लेते हुए एक बार फिर यासिर भाई सुधान सू के लिए बढ़िया एक और बॉल डॉट में सुधान सू काफी चीकिन बाजी कर रहे है यासिर नो ओवर नबे रन तीन विगेट बॉल करेंगे सीबू दसमा ओवर बढ़िया बॉल सुधान सू रन आउट का मौका था मगा सीबू सामने आ गया है राखा का अच्छा थ्रो होता है रन अप लेते हैं सीबू एक बार फिर इमडान के लिए बढ़िया है वहाँ पे मिस फील्ड और चार रन बहुत ही खराफ फिल्डिंग जहां पे कोई रन नी होना चीए तो वहाँ पे चबवा जा रहा है काफी नाखुसों के कप्तान लगी अपनी टीम की फिल्डिंग से और काफी अच्छा यहाँ पे खेल रही है गाजी एलेवन बहुत ही अच्छी सुरुवाद दी थी रियाज और फरान ने रन अप लेते हुए सीबू एक बार फिर इमरान के लिए वाइड बॉल स्कोर में एक रन जाफा बढ़िया बॉल और वहाँ पे अच्छी रनिंग रन अप लेते हुए एक बार फिर सीबू बढ़िया चक्का सुधानसू के बल्ले से निकलता हुआ जबर्दा शौट छे रन के लिए कजब खेलने हैं यहाँ पे गाजी इलेवन के बल्ले बाज काफी अच्छा खेलने हैं सुधानसू बढ़िया बॉल डॉट हुए मगर बाई का एक रनो ले लेंगे और अप लेते हुए एक बार फिर बोल्ड कर दिया है सीबू ने यहाँ पे जाना होगा इमरान को बड़ी सफलता दस ओवर एक सो तीन रन चार विकेट के नुकसान पर गाजी इलेवन ग्यारों अवर लेकर आ हैं लकी इलेवन के तरफ से अमिद भाई बाए हाथ के गिनबाज हैं काफी अच्छे गिनबाजी करते हैं यह और राका कीपिंग से फील्ड सेट कराते हुए बढ़िया बॉल के लिया है एक रन के लिए बॉल लोगे बॉल लोगे बॉल लोगे और यहां पर अपील है एक बार चेक करेंगे वाज ओएस आये हैं हसान की जगए पिर से मौका है मगर वहां पर पकड़ नहीं पाएंगे दो रन बचाए या सिर्वाई ने अपने टीम के लिए बढ़िया बॉल काफी अच्छे गेंबाज है अमिद भाई बहतरीन बल्लेबाज हो वैस नगर डॉट हुए बढ़िया बॉल जरा सा इस्टम मिस हुई और बाई का चववा मिस वील्ड करेंगे तो मैच काफी दूर होता जाएगा लक्की इलेवन ने आज काफी मिस वील्ड की और गाजी इलेवन के बल्लेबाज उन्हे अच्छी सुरुआत दी थी और जिसका फाइदा उठा रहे हैं बाखी बल्लेबाज बाखुबी अच्छी रनिंग वैस की पठान बहुत ही बहुत ही बहुत ही नमपायर और अमिद बाई यहां पर ओवर अपना समात किया ग्यारा ओवर 112 रन पांच विकेट के नुक्सान पर गाजी इलेवन अच्छी बॉल डॉट वे रन आउट का मौका अच्छी रनिंग एक और रन यहां पर अच्छी फीड़ा जिस बाई की बढ़िया बॉल अब है की यहां पर अगर डैरेक्टेट विकेट होता मगर मिस्की रन आउट हुए उएस बॉल करेंगे अब है बढ़िया शॉट सुधान्शू की गजब का छक्का बहुत खूद खेले सुधान्शू आज गाजी इलेवन के लिए बहुत जबर्दस बल्लेबाजी की है आज इन्होंने रन अब लेते हुए अब है सुधान्शू के लिए बहतरीन एक और स्वाट सत्यम है वहाँ पे अच्छा प्रियास बहतरीन प्रियास वहाँ पे मगर रन बचाएंगे अपनी टीम के लिए रन आउट हुए यहाँ पे कामरान एक सो तेश रन बनाए है यहाँ पे गाजी इलेवन ने एक सो चौबिस रन बनाने होगा जीतने के लिए लग्की इलेवन को बारा ओवर में एक सो चौबिस रन बनाने है गाजी इलेवन को यह रन रोकना होगा और लग्की इलेवन को यह रन चेस करने होगा जीतने के दो रन के लिए खेला असाना है गिन्द बाजी करने बढ़िया शोट है फरहान है वहाँ पे बहुत तेज़ तर रार फिल्डर है अच्छी फील्ड मगर जब तक फील्ड करेंगे दो रन हो जाएगा अच्छी रनिंग बढ़िया बॉल सीधे विकट बजा रही थी मगर राका ने लाच्ट टाइम पे बैट लगाया चार ओवर का पावर प्ले है और पहला ओवर हसान करा रहे है श्ट्राइक पे सारिफ लेफटी क्या पावर प्ले का फाइदा उठाएंगे खेल दिया है पॉइंट के उपर से फिल्डर के उपर से मगर फरहान है वहाँ पे अच्छी फील्ड दो रन बचा एपनी टीम के लिए रन अब लेते हुए एक बार फिर खेल दिया है अलके हाथों से मौका बना है फरहान है वहाँ पे अच्छा कैच काफी जी खेला सारिफ ने सिंगल लेना चाहते थे मगर कैच आउट हुए जाना होगा बड़ी सफलता नय बल्ले बाद सत्यम आए है अमपायर का इशारा वाइड बॉल स्कोर में एक रन का याफा रन अप लेते हुए एक बार फिर हसान सत्यम के लिए काफी अच्छे वल्ले बाद सत्यम गलती नहीं कर रहे है दोनों बॉल को रोग दिया एक ओवर आठ रन एक विगेट के नुकसान पर लखी 11 गाजी 11 के ज़र से दूसरा ओवर लेकर आए है सुधानशू सामना करेंगे राका बढ़िया बॉल डिप कर तुई कहीं भी मार सकते थे मगर डॉट वे किसमत गेंदबाच के साथ फिर से फुल टॉस बाल है और बहुत ही खराब स्वाट सेलेक्शन है बिन्नू का अच्छा कैज बहुत ही बड़ा विकेट खामिया जा भुकतेंगे राकेश फुल टॉस बाल पर आउट होते हुए और गाजी एलेवन के टीम में बहुत ही जवरदस्ट खुसी की लहर बहुत ही बड़ा विकेट कप्तान रियाज खुसी मनाते हुए लक्की 11 आये हैं लक्की 11 से बल्ले बाजी करने आये हैं कप्तान लक्की खुद खेल दियाल के हाथों से फिल्डर है वहाँ पे कोई रन नहीं क्या लक्की ये मैच जिता पाएंगे सेमी फाइनल में पहुँचेंगे वाटर फाइनल का मुकाबला चलता हुआ गाजी 11 वर्सिस लक्की 11 सुधान सू काफी अच्छी गिंद बाजी कर रहे हैं बढ़िया छक्का आते ही छक्का लगाया है कप्तान लक्की ने कफ्तानी पारी खेलते हुए सीखना होगा इनके टीम के बल्ले बाजो को कुछ इन से खलभली मचा दिये लक्की ने छक्का लगाया आने के साथ ही वाइड बॉल अपैर का इसारा एकरन में जाफा बढ़िया बॉल थी सम्मान दिया अच्छी रनिंग सुलान सु एक बार फिर सत्यम के लिए बढ़िया शॉट सामने कोई फिल्डर नहीं है देखना है प्रियाज का अच्छा प्रियाज मगर चार रन नहीं रोक पाएंगे अंपायर का इसारा चार रन क्या खुब सुल अंदाज में चबवा देते हुए अंपायर सिद्दू बाई काफी एक्स्पिरियंस अंपायर है दो ओवर बीस रन दो विकेट के नुकसान पर लक्की एलेवन तीसरा ओवर लेका रहा है हसान कप्तान लक्की को जिम्मेदारी भरी पारी खेलनी होगी बढ़िया बॉल और वहाँ पे मौका है बगर पहुच जाएंगे वाइट बॉल स्कोर में एक रन का इजाफा होता हुआ त्रिक के रूप में रन अब लेते हुए हसान लक्की के लिए यहाँ पे काफी खतरनाक बाउंसर रन अब लेते हुए एक बार फिर एल दिया है मौका है वहाँ पे फरहान बहुत तेज है बिन्नू एक और अच्छा कहज पकलेंगे कप्तान लक्की पवेलियन लोटते हुए नए बल्ले बाज अभय आए हैं पहली बॉल को सम्मान दिया काफी अच्छे गिंद बाज असान रन अब लेते हुए बिन्नू के लिए असान बढ़िया बॉल असान की रन अब लेते हुए एक बार फिर असान अभय के लिए बढ़िया बॉल और खेल दिया है कोई रन नहीं तीन ओवर एक्किस रन तीन विकेट के नुकसान पर लग्की लेवन कट कर दिया है फिल्डर ओएस हैं कोई रन नहीं अच्छी फील्ड वहाँ पे बढ़िया शॉर्ट सत्यम के बल्ले से निकलता हुआ बढ़िया फील्ड वहाँ पे कप्तान रियाज की तीन रन बचा है अपनी टीम के लिए कप्तान रियाज ने बढ़िया चोट है अभय के बल्ले से निकलता हुआ बेहतरीन वहाँ पे चार रन अमपायर का इशारा छार रन अब है के बल्ले से खुख्षूरत चौका और फिड़ सुधानसू रन अप लेते हुआ बहे के लिए हिए खेल दिया है फिड़ से और हवा का साथ मिला बॉल को हवा का साथ मिला बॉल को और अच्छी फील्ड महां पे की है हवा में पैर थे जब बॉल को पीशे फेका जिसके चलते दो रन मिलेंगे सुधानसू काफी अच्छी के इंद बाजी कर और अब है बेहतरीन बल्ले बाज है इनके पास ताकत है मैच जिताने की रन अप लेते हुए सुधानसू बढ़िया बॉल मना किया सत्यम ने बहुत ही रोमान शक होने वाला है ये मुकाबला बड़ी शौड लगाना चाहते थे मगर एक रन मिलेगा सत्यम आ जाएंगे स्ट्राइक पे मना किया हाना हाना चार ओवर उन्तिस रन तीन विकट के नुकसान पर लक्की एलेवन पांच वाल ले करा हैं कामरान वाइड बॉल चार रन पांच रन मिलेंगे वाइड के रूप में पंजा आता हुआ सपोर्ट मिलता हुआ बल्ले बाजी टीम को पहली बॉल पे पांच रन आ गया है वाइड बॉल पे चवा आया बाई का कपल बढ़िया शोट क्या क्या श्टाइल से अमपैर शक्का देते हुए सिद्धु भाई यश लगन ङहीं कामरान एक बढ़ फिर एक और वाइड बॉल स्कोर में एक रन का इजाफा होता हुआ बॉल हवा में है मौका है मगर कोई फिल्डर नहीं फर्म अपलेते हैं कामरान एक और वाइड बॉल स्कोर में एक रन का और इजाफा काफी रोमान चप होने आला है यह मुकाबला बेहत्रीन शॉट है स्टाइलिस शॉट है फर्हान की वहाँ पे अच्छी फील्ड एक ही रन मिलेगा बढ़िया फील्ड वहाँ पे फर्हान की तीन रन बचाए मौका था मिस किया चोटू ने थोड़ा उपर से निकल गई बॉल चांस था रन अब लेते हुए एक बार फिर कामरान नो बॉल फ्रेहेट मौका काफी अश्ट्रा आ गए इस ओवर में फ्रेहेट फ्रेहेट का फाइदाने उठा पाएंगे सत्यम डॉट हुए रन लेना चाहते थे मना किया भेने पवेली अंदर्स को भरा हुआ खचा खच पाँच ओवर 46 रं तीन विकर्ट के नुकसान पर इलना चाहते थे एड ड्रॉप हुआ और यहाँ पे एक रन फ्री हीट है यहाँ पे मौका है लेक पे छे प्लियर लगे थे जिसके चलते नो बॉल हुई प्री हीट का फाइदा उठाया और छे रन खेल दिया ची शौट गजब का छक्का यहाँ पे सत्यम का रन अप लेते हैं एक बार फिर सलमान बढ़िया बॉल डॉट वे सत्यम रन अप लेते हैं एक बार फिर सलमान सत्यम के लिए बढ़िया शौट है एक और वन बाइंस चार रन रन अप लेते हुए एक बार फिर सल्मान सत्यम के लिए मौका था मगर काफी दूर थी बॉल रन आउट यहाँ पे बहुत ही बड़ा विकेट अब है को लोटना होगा पवेलियन काफी बड़ा विकेट हुआ रन आउट अब है का सल्मान काफी अच्छे गेंबाज है सामना करेंगे सौरब और आने के साथ ही बड़ी शौर्ट खेल दी है और वहाँ पे कैच छोड़ दिया है यह कैच नहीं मैच होता काफी टफ था मगर अच्छा प्रियास कहेंगे इसको कैट ड्रॉप तो नहीं कह सकते अच्छा प्रियास कहेंगे रन बचाया बहुत ही बरावरी का मुकाबला दोनों ही टी में काफी टक्कर में बढ़िया शौर्ट सत्यम की फिल्डर फरहान है वहाँ पे एक रन साथ रन हो गए हैं मना किया छे ओवर साथ रन से और साथ रन की एक बॉल हो गई है डॉट बढ़िया शौर्ट अच्छी फिल्डिंग कामरान की फुदी फिल्ड या बॉल कराने के बाद बहुत ही मज़ा आने हाली है इस मैच में एक और अच्छी बॉल कामरान की वापस अपनी ले में आते हुए कामरान पिश्ट्राइक पे सौरप बढ़िया शौर्ट है फिल्डर है वहाँ पे अच्छी फिल्ड एक ही रन मिलेगा जो भी टीम में मुकाबला जीतेगी सेमी फाइनल में प्रवेस करेगी केल दिया है एक बार फिर बॉल हवा में थी कुछ चड़ो तक मगर फिल्डर नहीं पहुच पाएंगे एक रन मिल जाएगा काफी हद तक इस जोड़ी पे मैच निदर बढ़ करता है लक्की 11 को सौरप के पास ताकत है वो छमता है मैच जिताने की और सत्यम काफी बड़ी श हुआ वल्ले कराएं इमरान बड़िया शोट छकका सल्मान की बॉल पे छकका कजप की शोट यहां पे सत्यम की पहली बॉल पे छकका लगाया सल्मान की शत्यम ने बड़े ओबर में तब्दील करना चाहेंगे लकी 11 के वल्ले बाद इस ओबर को खेल दिया है RAM और यह मौका लेबाज फरहान आये हैं सलमान ने बहुत ही बड़ा विकर निकाला था वाइड बॉल स्कोर में एकरन का इजाफा होता हुआ बहुत ही रोमान चक मोड पे खड़ा है मुकाबला किसी भी पच्छ में जा सकता है चोटी बॉलती खेलना चाहते हैं लेक पे डॉट हुए फरहान लेफ्टी अगर यह कुछ देर भी पेश पे खड़े हो गए तो एक तरफा कर देंगे मुकाबला सलमान एक बार फिर अब लेते हुए फरहान के लिए खेल दिया है हवा में बॉल है और वहाँ पे इमरान है अच्छा कैश पकड़ेंगे बहुत ही बड़ा विकेड फरहान पवेलियन लोटते हुए बहुत ही बड़ा विकेड बराबर की टककर मैच काफी फस्ता हुआ दिखाई पड़ा है सल्मान के ओवर में रन जरूरा है मगर बहुत ही बड़े बड़े विकेड निकाल दिया इन्होंने और एक बार फिर वापस दे आया है मैच काफी इलेवन की तरफ सीबू आया है नए बल्ले बाच विकेड यहाँ पे जाना होगा बहुत ही बड़ा विकेड सफलता अंपायर ने नो बॉल दिया बॉलर का पैर इस्टम से टेच हुआ था फ्री हीट जहाँ पे विकेड होना चीए था एक नेस्ट्रा और फ्री हीट सीबू फाइदा उठा पाएंगे क्या फ्री हीट का नए उठा पाएंगे मगर विकेड सेफ रहेगा ओवर आठ ओवर सतत्तर रंज छे विकेड के नुक्सान पर लक्की लेवन नवा बल्ले करा है कामरान सौरब बढ़िया बॉल हलके हाथों से खेला सौरब ने कोई रननी अच्छी गिनवाजी कर रहे हैं कामरान सौरब भेतरीन बल्ले बाज हैं बढ़िया शॉट मगर या जह हैं वहाँ पर मना किया सौरब ने सिंगल नहीं लेंगे और मेरे एसाफ से सिंगल नहीं लेंगे तो फिर मैस से दूर होते जाएंगे अगर सिंगल डबल खेलते रहेंगे तो स्कोर चलता रहेगा और बड़ी शौट आएगी तो काफी सायता मिलेगी चेजिंग में और आप अगर सिंगल नहीं लेंगे छक्का भी लगाते हैं दो अगर सिंगल चोड़ेंगे तो विकेटी होगा अक्सर मैंने देखा है अगर कोई भी बल्लेबास सिंगल को मना करता है तो अगली बॉल पर जादा तर आउटी हो जाता है अपने उपर उले लेता है पूरा मैं जिम्मेदारी बढ़ जाती है और इसी के चलते विकेट आठ हो गए तरफासा मुकाबला कर दिया है गाजी लेवन ने सेमी फाइनल की तरफ कूछ करती ही गाजी लेवन की टीम बढ़िया बॉल कर रहे है कामरान बढ़िया शोट है खुबसूरत तरीके दे खेला है और वहाँ पे अमपैर चेक बहुत ही बढ़िया विकेट यहाँ पे कैश पकड़ा कामरान का बहुत ही सुन्दर कैश वहाँ पे छे रंजा रहा था और कैश पकड़कर विकेट में तबदील किया नौ ओवर उन्यासी रं आट विकेट के नुकसान पर लकी एलेवन बॉल करेंगे हसान इसकोर में एक रंका इजाफा वाइड बॉल काफी अच्छा होता हुआ मुकाबला एक तरफासा कर दिया है गाजी एलेवन ने सीबू श्ट्राइक पे बड़ी शोड लगाना चाह रहे थे खेला है फरहान है वहाँ पे बड़ी आफील्ट फरहान की रन अप लेते हुए असान यासर भाई के लिए रन अप लेते हुए एक बार फिर असान यासर भाई के लिए बढ़िया शोड है यासर भाई के बल्ले से निकलता हुए चोगा गेन बाजी में दो दम रखते है यासर बल्ले बाजी भी क्या खूप करते है क्या क्लासी चोगा लगाया मिट्टी लगाते हुए जरूरत है इनके बल्ले से निकलने ले रनो की लग्की एलेवन को और जिस टीम से खेलते थे बारा बंकी उसका नाम भी लखी 11 ता है इस्टफाक देखिया आप और आज भी लखी 11 के लिए बल्ले बाजी करते नजर आ रहे हैं हसान काफी घातक गेंद बाज है और यासिर भाई काफी अच्छी बल्ले बाजी कर रहे हैं बढ़िया बॉल काफी सूजबूच साथ बॉल की बाहर बॉल पे चोगा लगा दे यासिर भाई ने इसलिए अंदर कराई बॉल यौर कर लें खेल दिया है दूरती बॉल और चार रन हो जाएगा अच्छा चौका यासिर भाई के बैट से काफी मसकत करते हुए बल्ले बाज रन मना रहे हैं मगर अभी भी बढ़िया शॉट एक और यासिर भाई की अच्छी फील्ड वहाँ पे दस ओवर नब्बे रन आड़ विकेट के नुकसान पर लकी इलेवन बिन्नू आए हैं ग्यार वहाँ वह लेकर बारा बॉल पे चौटिस रन चाहिए क्या मैच ये जिता पाएंगे यासिर भाई रन अप लेते हुए एक बार फिर बिन्नू यासिर भाई के लिए बढ़िया बॉल फ्लूर बॉल वहाँ पे अच्छी फील्ड अस्तान की रन आउट का मौकाम अगर पहुँच जाएंगे ग्यारा बॉल उपे चौटिस रन बनाने है लकी इलेवन को जीतने के लिए केल दिया है हवा में बॉल है कामरान है बॉल के नीचे अच्छा कैश पकड़ेंगे विकेड जाना होगा यासिर भहई को बढ़ी सफलता नौ विकेड गिरा लिया है यहां पे गाजी 11 ने बले बाजी करने है अमित भाई बॉल करेंगे बिन्नु नो बॉल फ्री हीट फ्री हेट है यहाँ पे मौका है आमिद भाई के पास छक्का लगाने का छक्का दो नहीं चुवा लगाएंगे फ्री हेट पे अच्छी फीड़ वहाँ पे सलमान की तीन रन मचा अपनी टीम के लिए एक रन दिया अमपायर ने बढ़िया छक्का सीबू का काफी खुबसूरत छक्का अभी भी मैश में जान है लड़ाई कर रहे हैं लग्की लेवन के बल्लेबाज लाश्ट पिकेट तक बल्लेबाजी है इनके पास मैश कहीं भी जा सकता है कुछ भी हो सकता है अभी 8 बॉल पर 26 रन चाहिए यहां से एक और खुबसूरत छक्का सीबू का इसी छक्के के सास्थ साथ बॉल पर 20 रन ताकत है छमता है मैश जिताने की सीबू के पास 7 बॉल पर 20 रन क्या खुब खेल रहे हैं सीबू क्या लग्की लेवन अभी भी मैश जीत सकती है टौट हुए बहुत ही तेज बल्ला चलाया था 11 ओवर 104 रन 9 विकट के नुक्सान पर लक्की 11 बारुआ उवर लेकर रहा हैं इमरान लाश्ट ओवर में 20 रन मनाने हैं लक्की 11 को जीतने के लिए और श्ट्राइक पे हैं आमिद भाई काफी अच्छे हिट लगाते हैं ये छक्के लगा लेते हैं देखना है क्या मैच जिता पाएंगे पहली बॉल पे रन आउट का मौका मगर पहुच जाएंगे अच्छी रनिंग बाई का रन पांच बॉले 19 रन पांच बॉल पे 19 रन क्या सीबू तीन छक्के लगा पाएंगे या इमरान 19 रन बचा पाएंगे बहुत ही गड़ा मुकाबला बढ़िया शॉट गैप में बॉल है दो की कॉल की है मारने के साथ ही और वहाँ पे मिस्फील्ड मगर दो रन हो जाएंगे मिस्फील्ड के चलते सीबू श्ट्राइक पे आ जाएंगे चार बॉले 17 रन क्या ये मैच जिता पाएंगे सीबू सीबू के पास ताकत है वो च्छमता है मैच जिताने की अरन अब लेते हुए एक बार फिर इमरान बढ़िया शॉट है फिल्डर रियाज है वो गलती नहीं करते हैं रन आउट का मौका मना किया रन लेने के लिए तीन बॉल पे 17 रन जीतने के लिए चाहिए लगकी लेवन को सीबू स्ट्राइक पे फुल टॉस बॉल मिस कर दी है काफी अच्छी बॉल थी मार सकते थे मगर प्रेसर होता है लाश्ट का डॉट हुए प्रान अप लेते हुए इमरान अप्चारिक्ता बागी रह गई है वाइड बॉल करेंगे तो कहा मैच जीतेंगे किसमत साथ दे रही है पंजा पांच रन मिलेंगे सत्रा चाहिए ते दो बॉल पे नहीं बनते हैं वाइड का पंजा दो पे ग्यारा बनते हैं पर बारा नहीं बनते हैं दो पर बारा रण चाहिए यहां से यह बाल भी मार सकते थे मगर डॉट कराए इमरान ने पूरी तरीके से वापस आ गए मैश में एक बारा रण नहीं बनते हैं मात्र आप शारिक्ता रह गई है रण अप लेते हुए इमरान बढ़िया शौर्ट खूब दूर चक्का मगर मैश नहीं जीत पाएंगे नाराज होते हुए छे रण से मैश हार गई है यहां पे लक्की 11 काफी अच्छा के लिए बल्ले बाज और फरहान काफी खुस नजर आते हुए गाजी 11 के वाइस कप्तान रियाज बेहतरीन इनकी टीम जीती और यहां पे यह छोटे साथी गाजी 11 के जीत में खुसियां मनाते हुए अपनी टीम के साथ उचलते हुए उथते हुए और सेमी फाइनल में प्रवेश कर गया है कप्तान रियाज की टीम गाजी 11